नमस्कार, आप देख रहे हैं KAR news, मैं हूं आपके साथ अवधेश। और आ, मैं आपको बता दूं, आ, ये घटना जो अभी फिर से एक बार यहाँ पे दोहराई गई है, चोरी की घटना, चोरी नहीं कह सकते हैं, ये डकैती भी कह सकते हैं। मैं एक और वीडियो अपलोड किया था आज से दो तीन दिन पहले, आ, दलसिंहसराय मंसूर चक रोड की थी वो, लोकनाथपुर, डॉक्टर एस कुमार जो कि रबना में होम्योपैथिक क्लिनिक चलाते हैं। तीन चार पाँच की संख्या में वहाँ आकर चोरों ने आराम से लूटपाट किया था। और लगातार ये आपराधिक जितने भी बेखौफ अपराधी घूम रहे हैं, निश्चिंत होकर कहीं भी किसी भी घटना को अंजाम देते हैं। आ, कल परसों की घटना आ, जो आप देखे होंगे, दलसिंहसराय काली चौक के पास बैंक में हुई है, वहां से भी आ, लाखों रुपए का चोरी किया गया है, लूट किया गया है। और वही घटना आज फिर से दोहराई है। ये अजनौल पंचायत है, दलसिंहसराय प्रखंड के अंतर्गत आता है। पनीर का दुकान है यहाँ पे, दूध का जितना भी सामग्री होता है यहाँ पे बनता है और यहाँ से सप्लाई होता है। इसी के बगल में यहाँ पे किराना का दुकान है और दोनों दुकान में रात में किस तरह से अपराधी आके यहाँ से नगद और जो भी सामान थे, जो कीमती सामान थे, वो सारा का सारा यहाँ से लूट के ले गए। मैं आपको वो जगह दिखाऊंगा जहां से वो इस दुकान में प्रवेश किए हैं। बिल्कुल निश्चिंत होके आए हैं, आराम से, कोई डर नहीं। देख सकते हैं यहाँ पे एस्बेस्टस को तोड़ के और फिर उसके ऊपर से अंदर आए हैं। जो भी सामान था यहाँ पे, जो भी कीमती सामान था, वो सारा का सारा जब अंदर चले आए हैं, फिर इस गेट को खोले हैं और इस गेट को खोल के सारा का सारा सामान यहाँ से गायब किए हैं। जितने भी यहाँ पे कीमती सामान थे वो सारे के सारे यहाँ से ले गए। और फिर उसके बाद यहाँ से जो आ, तख्ता से इसको घेरा हुआ है, आ, उसको तोड़ के किराना दुकान में भी गए हैं और किराना दुकान से भी आ, नगद के साथ साथ जो भी आ, वहाँ पे कीमती सामान थे वो सारा का सारा ले गए। मैं आपको वो दुकान भी दिखाऊंगा। ये किराना का दुकान है। जब वहाँ का आ, सारा सामान आ, ले गए, उसके बाद इसमें भी आए हैं, उसको तोड़ दिया गया है। उसको तोड़ के फिर इसमें भी आए हैं और जो भी सामान था, जो महंगा सामान था और जितना ले जाने में वो सक्षम हुआ है, सारा का सारा ले गया है। डर नाम की कोई चीज नहीं है। आ, ये रोड जो है, आ, जो भी जो भी कीमती सामान था वो सारा का सारा सामान यहाँ से ले गया है। आ, मैं आपको दिखा दूं, ये रोड जो यहाँ से गुजरती है, ये दलसिंहसराय से मंसूर चक को जोड़ती है और लगातार ये चलने वाली रोड है। लोग लगातार यहाँ से आते जाते रहते हैं। दुकान भी संभवतः दस बजे तक खुला रहता है, लेकिन उसके बाद भी क्या डर है। नीतीश जी, आप कहते हैं कि आपराधिक जितने भी घटना होते हैं उसको मैं कभी भी स्वीकार नहीं कर सकता हूं, कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता हूं, लेकिन ये क्या हो रहा है? एक दिन की बात नहीं है, हर एक दिन ऐसी घटना बढ़ती जा रही है। आ, इस दुकान के स्वामी कौन है? दुकानदार जो थे, किराना दुकान, आइएगा इधर। ये दुकान आप ही का है?
जी।
आ, कितने बजे आप बंद किए थे दुकान?
करीब नौ दस बजे रात में।
नौ दस बजे। जब आप गए थे तो पूरा पैक करके गए होंगे। क्या मतलब लग रहा है आपको कितना रुपए का सामान आपके यहाँ से नगद भी था क्या यहाँ पे?
नगद हज़ार पंद्रह सौ रुपया था और सामान कॉस्टली सामान सब उठा करीब एक सवा लाख का।
अच्छा। हम्म, हम्म। आ, आप प्रशासन को सूचित किए हैं?
जी।
प्रशासन आई है यहाँ पे?
आए थे चले गए।
अच्छा, तो क्या वो कुछ आपको भरोसा दिलाई है कि मैं इस पे कुछ काम करूंगा?
अभी तक तो कुछ नहीं बोले हैं।
अच्छा, कुछ नहीं बोले हैं।
जी नहीं।
क्या बोलेंगे? आ, हमें आ, कुछ लोग बता रहे थे घटना के बाद जब वहां पे गए तो कहे कि भाई ये सब होते रहता है, मैं इसमें क्या कर सकता हूं। प्रशासन की ऐसी बानी, ऐसा बोल, क्या होगा जनता का? कैसे सुरक्षित महसूस करेंगे कि हमारे ऊपर प्रशासन है, हमारे दुख में वो हमें मदद करेंगे? क्या भरोसा करेंगे? ये दुकानदार कहाँ है? आ, क्या नाम हुआ आपका?
सुभाष कुमार।
सुभाष जी, कितने बजे आप दुकान बंद किए थे?
दस बजे के आसपास।
दस बजे के आसपास। आ, लगभग कितने बजे में ये घटना हुई होगी, कुछ अंदाजा है आपको?
दस बजे के बाद ही हुआ होगा, अंदाज़ा तो नहीं है थोड़ा भी।
कितने बजे आप खोले हैं, कितने बजे इसको?
अभी सुबह सवा छः बजे।
सुबह छह बजे। जब यहाँ पे आए तो पता चला कि सारा सामान क्या क्या यहाँ से आपके यहाँ से ले।
बर्तन सभी गायब हैं और कैन वगैरह, सिलेंडर, गैस सिलेंडर, कुछ दो चार सौ कैश भी था।
अच्छा,
जो कीमती सामान था ना जैसे वो सब गायब हो गया। पनीर है, चालीस पचास किलो के आसपास पनीर था।
अच्छा, पनीर भी था।
जी।
मैं निवेदन करूंगा प्रशासन से, जब आपको जानकारी मिल गई है तो जल्द से जल्द छानबीन करें। तो ये घटना जो भी, क्योंकि पुलिस के अंदर इतनी क्षमता होती है कि किसी भी घटना का छानबीन करके वो दोषियों को पकड़ सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको सजगता लानी होगी, सजग होना पड़ेगा। तो मैं निवेदन करूंगा, सबसे बड़ी चीज है कि अगर ऐसे घटना को आप नजरअंदाज करते हैं तो ये घटनाएं बढ़ती जाएगी, रुक नहीं सकती है, ये बढ़ती जाएगी। तो मैं निवेदन करूंगा, आपको जानकारी मिल गई है तो जल्द से जल्द इसका छानबीन करें और जो भी दोषी हैं इसमें उसको पकड़ने का प्रयास करें और जो भी दंड है आप दें। आ, क्या नाम हुआ आपका?
विमल कुमार महतो।
कब पता चला कि यहाँ पे चोरी हो गया है?
हमको तो मॉर्निंग में पता चला जैसे ऐसे जो है सो घटना घट गया एल्बेस्टर काट के, ठीक है, और सामान सब चोरी कर लिया।
क्या लग रहा है आपको, ये सरकार केवल कहते हैं कि हम जो भी आपराधिक घटना होता है उसको मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता हूं, उस पर कड़ी से कड़ी सजा की जाएगी जो भी उसके दोषी हैं, लेकिन ये लगातार बढ़ते जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे इसके लिए?
इसमें तो मान के चलिए जो प्रशासन ही जो है से पहले तो गश्ती में भी जो है आता था रात में, लेकिन इधर तो महीना दो महीना से गश्ती में भी नहीं आ रहा है।
जी जी
यहाँ पर में तो मान के चलिए अभी किराना दुकान ही जो है काटा है। इसके पहले भी जो है राजन लोग को, ठीक है, मोबाइल छीन छोड़ हुआ है यहाँ पर में।
जी जी हम्म हम्म
प्रशासन इस पर में कड़ा स्टेप उठावे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। पहले गश्ती भी होता था लेकिन अब कुछ भी नहीं हो रहा है। आ, यहाँ पे दलसिंहसराय से आए हुए हैं नेताजी मनीष जी हैं। आ, मनीष जी आ, क्या कहना चाहेंगे ऐसे घटना को लेकर?
प्रशासन को इस पर कड़ा एक्शन लेना चाहिए।
क्या क्या लग रहा है आपको कि अगर प्रशासन चाहे तो आ, इस पे आ, रुकावट आ सकती है, ऐसी ऐसी घटनाओं में रुकावट आ सकती है?
बिल्कुल, प्रशासन क्योंकि ये मेन रोड है, गश्ती दल बढ़ाना चाहिए और जितना भी मेन रोड है, चौक चौराहा है, ये सब पर पुलिस की तैनाती होनी चाहिए, नाइट ड्यूटी होना चाहिए, जिसके कारण क्या है, हर मोहल्ला में चौकीदार होता है, चौकीदार सोया रहता है, घटना हो जाता है, ये सब पे लगाम लगना चाहिए। और कोई भी बनिया वर्ग का लोग है, वो मेहनत करके एक एक पैसा करके कमाता है, लूटने वाला आता है, लाखों का लाख लूट करके चला जाता है। तो इस घटना, अगर ऐसी घटना होते रहेगी लगातार तो फिर बनिया वर्ग का लोग सेफ नहीं रहेगा तो फिर व्यापार कैसे करेगा। इसलिए प्रशासन को इस पर कड़ा एक्शन लेना चाहिए और प्रशासन चाहेगा तो जल्द से जल्द अपराधी पकड़ा भी जाएगा। ऐसा कोई बात नहीं है कि नहीं पकड़ाएगा, अगर चाहेगा तो पकड़ा जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। निश्चित रूप से अगर आपकी सजगता होगी, ऐसी घटनाओं की छानबीन की जाएगी अच्छे से, तो ये आपके अंदर है, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। मैं निवेदन करूंगा कि जल्द से जल्द ऐसी घटनाओं की छानबीन करें और जो भी दोषी इसमें है उसको आप सजा दें ताकि आगे ऐसी घटना ना हो। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए श्री राधे, जय हिंद।